fall ceiling के अंदर पाइपिंग कैसा करते हैं, तो चलो लेट्स गो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग को fall ceiling के अंदर पाइपिंग करना है, अगर आप लोग का fall ceiling नहीं हुआ है तो आप लोग मेज़रमेंट के हिसाब से कर सकते हैं। अगर आपके पास ड्राइंग भी नहीं है तो भी आप लोग fall ceiling के अंदर पाइपिंग कर सकते हो। 20 एम एम या 25 एम एम का कोई भी पाइप हो, पीवीसी साइडल आता है मार्केट में, वो आप लोग परचेज़ कर सकते हो। प्लस फोर वे जंक्शन भी आता है, वो भी आप लोग परचेज़ कर सकते हो। और आप लोग को क्या करना है कि साइड से आपको अठारह इंच छोड़ना है चारों साइड का वॉल। फिर आपका जो बीच का सेंटर रहेगा, बीच का सेंटर निकालना है। बीच का सेंटर में आपका एक पाइप सिंगल जाएगा जो एक दूसरे से कनेक्ट होगा साइड से। तो आप लोग को लाइन डोरी के मदद से आप लोग को लाइन डोरी मारना है सीलिंग के अंदर। फिर आप जो जंक्शन आता है वहाँ पे आपको प्लस का निशान आएगा। जैसे आप बीच का सेंटर निकाले हो तो बीच का सेंटर से आपको नॉर्मली चार इंची छोड़ना है, क्योंकि चार इंची इसलिए छोड़ना है क्योंकि आपको वहाँ पे फ़ैन आएगा। फ़ैन आने के बाद आपका डी हुक लगाना पड़ेगा fall ceiling के अंदर। तो आप लोग कंपलसरी जो बीच का सेंटर रहता है वो आपको चार इंची छोड़ना है। चार इंची छोड़ने के बाद सेंटर का आपको पाइपिंग करना है। और आपका जो बीच का सेंटर आएगा जहाँ पे आपका लाइट पॉइंट है, अगर रूम लंबा है तो आपको तीन पॉइंट एक साइड रखना है और तीन पॉइंट एक साइड रखना है। बाकी आपका बीच सेंटर पे फ़ैन पॉइंट आएगा। अगर आप साइड से कॉल लाइट भी बना रहे तो आप एक्स्ट्रा पॉइंट छोड़ सकते हैं जो आपका साइड से पूरा रन हो जाएगा कॉल लाइट के लिए। तो आप जहाँ पे स्पॉट लाइट लगाते हो वहाँ पे भी आप लोग पॉइंट छोड़ सकते हो कॉल लाइट के लिए। बाकी का जो रहता है वहाँ पे आपका ड्राइवर भी लग जाएगा और पैनल फिटिंग भी लग जाएगा। तो आप लोग इतना ध्यान रखना कि आपका जो पैनल फिटिंग आता है पंद्रह वॉट का हो या बारह वॉट का हो, वो आप काला कटिंग करोगे तो आपका लाइट पॉइंट और जो पेलमेट का लाइट पॉइंट होता है वहीं पे आप लोग को पूरा टोटल छूटेगा लाइट पॉइंट जो मेन स्विच बोर्ड से आता है। और जो पैनल से जो आपका कॉल लाइट के लिए रहता है वो भी पॉइंट आपका आके पैनल लाइट के पास छूटेगा, क्योंकि वहाँ पे आपका एलईडी का ड्राइवर लगेगा। तो ड्राइवर लगेगा क्योंकि कौ का पोजीशन जो होता है, कौ लाइट का पोजीशन कम होता है, बहुत लोग कम छोड़ते हैं, तो आप लोग को वहाँ पे ड्राइवर रहेगा तो वेस्ट रहेगा। तो आप लोग देख रहे हो मेरा ऑलरेडी सीलिंग में पाइपिंग हो चुका है। अब मैं साइड का वॉल पे पाइपिंग कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे एसी आने वाला है। तो यहाँ पे पाइपिंग इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे पूरा बॉक्सिंग बनने वाला है, ये पूरा प्लाईवुड से पैक होगा, फिर बाद में जिप्सन सीट लगाएंगे इस पर। और यहाँ पे मेरा एसी पॉइंट रहेगा और दो लाइट पॉइंट आएगा सीलिंग में।
वो मैं फाइनल वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि एक लाइट पॉइंट है कि दो लाइट पॉइंट है। फाइनल वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा स्विच बोर्ड से रिलेटिव वीडियो और फिटिंग से रिलेटिव वीडियो, और जो मैं फ़ैन रॉड लगाया हूँ वो भी आप लोग को मैं बताऊंगा कि बीच का सेंटर कैसा निकाला हूँ मैं। ये पाइपिंग जो हो रहा है यहाँ पे मेरा एसी पॉइंट छूटेगा, एसी का जो मेन ऑफ वायर रहता है सर्किट मेरा नीचे स्विच बोर्ड के पास छूटेगा बेड साइड में। तो मैं आप लोग को बताया कि आप लोग को चारों साइड से आपको 18 इंच छोड़ना है। 18 इंच छोड़ने के बाद आप दो साइड पे लाइन डोरी मार ले, लाइन डोरी दो साइड पे मारोगे और बीच का सेंटर से आपको 4 इंची छोड़ना है, फिर भी वहाँ पे आप भी लाइन डोरी मार ले। आपका जो स्विच बोर्ड से जो पाइप आता है वहाँ पे एक जंक्शन आएगा, 18 इंच का जो भी बैलेंस आता है वहाँ पे आपका पाइप ड्रॉप होगा। फिर बीच का सेंटर जो आप निकाले हो 4 इंची छोड़ के, वहाँ से आपका पाइप चले जाएगा, तो एक दूसरे से पाइप कनेक्ट हो जाएगा। तो आप लोग देख रहे हो कुछ इस तरह मेरा पाइपिंग किया हुआ है फोर सीलिंग के अंदर। फ्रेमिंग अभी किया हुआ नहीं है, मेरे को ड्राइंग मिला था, मैं ड्राइंग के हिसाब से पाइपिंग कर रहा था। तो आप लोग देख रहे हो ये वॉल पे पाइपिंग है। तो आई होप वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। तो चलो let's go bye, next video में फिर मिलते हैं।